स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। एमडीएल यानी Mazagon Dock Shipbuilders limited की तरफ से eighth pass out, tenth pass out और आईटीआई पास आउट कैंडिडेट्स के लिए 2024-25 की एक नई अप्रेंटिसशिप आ चुकी है, जिसके कि ऑनलाइन फॉर्म भरने शुरू हो चुके हैं और इसका फॉर्म भरने का जो लास्ट डेट है वो है 2 जुलाई 2024। तो आज के वीडियो में हम देखेंगे कैसे आप इसका स्टेप बाय स्टेप फॉर्म अपने मोबाइल फ़ोन से आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। तो आप लोग भी अप्लाई कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से। उसके पहले नोटिफिकेशन पे एक नज़र डाल लेते हैं, जिससे आपको एक बार और एलिजिबिलिटी पता चल जाए। वैसे हमने डिटेल वीडियो ऑलरेडी बना दिया है। एक रिक्वेस्ट हमेशा आपसे रहती है, बट अब रिक्वेस्ट नहीं, इस बार कहीं ना कहीं मुझे शिकायत है आप सबसे कि आप लोग वीडियो देखते हैं बट वीडियो पे लाइक वाला बटन नहीं दबाते हैं, जिससे वीडियो सब तक नहीं पहुंच पाती। तो प्लीज़ अगर वीडियो आप देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर किया करिए वीडियो को, जिससे सभी तक ये लगे कि हाँ वीडियो ठीक है यूट्यूब को और वो सब तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँच पाए। तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और नए हैं सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा। आइए थोड़ा सा नोटिफिकेशन देख लेते हैं, इसके बाद step by step form apply process पे चलते हैं। ये नोटिफिकेशन है, इसमें ध्यान दीजिए ऑल इंडिया कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन आपका रिटन एग्जाम के बेसिस पे होगा। बाकी डिटेल वीडियो हमने बनाया उसे एक बार आप लोग देख लीजिएगा। Group A, group B and group C, तीन वैकेंसी है। ग्रुप ए में टेंथ क्लास पास जो कैंडिडेट्स हैं वो फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। एंड जो आपका ग्रुप बी है वहाँ पे आईटीआई पास कैंडिडेट्स फॉर्म भर सकते हैं। और जो आपका ग्रुप सी है उसमें अगर आप देखें तो यहाँ पे रिगर की और वेल्डर गैस इलेक्ट्रिक की वैकेंसी है, इसमें आपका एट्थ पास कैंडिडेट फॉर्म भर सकते हैं। बाकी एज लिमिट, स्टाइपेंड, इन सब के बारे में ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं, उसे आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। सबकी योग्यता क्या क्या है उसे भी आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। जैसे आईटीआई में तो आपको उस ट्रेड में आईटीआई पास होना है, ठीक है। मिनिमम आपका जो परसेंटेज है वो पचास परसेंट होना चाहिए, उसी केस में आप फॉर्म यहाँ भर सकते हैं। तो आपका मिनिमम जो मैट्रिक्स में आपका पचास परसेंट मैट्रिक में आपका नंबर होना चाहिए, तभी आप ये फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। बाकी अगर और एलिजिबिलिटी की बात करें तो एज लिमिट ऊपर आपने ऑलरेडी देख ली होगी, एज लिमिट यहाँ पे भी दी हुई है। जो टेंथ पास अप्रेंटिसशिप है उसमें पंद्रह से उन्नीस साल एज़ पर योर कैटेगरी आपको छूट मिल जाएगी। आईटीआई में सोलह से इक्कीस साल एज़ पर योर कैटेगरी, तीन साल ओबीसी को, पाँच साल एस सी एस टी को छूट मिल जाएगी। और एट्थ पास वाली अप्रेंटिसशिप में चौदह से अट्ठारह साल रहेगी एज लिमिट, इसमें भी आपको छूट सेम मिल जाएगी यहाँ पे, ठीक है। कुछ कैंडिडेट्स पूछ रहे थे आईसीटीएसएम की वैकेंसी आती कि नहीं। देखिए यहाँ पे आईसीटीएसएम की भी बीस पोस्ट आई हुई है अप्रेंटिसशिप एमडीएल में। बेहतरीन अप्रेंटिसशिप है, करने के बाद हंड्रेड परसेंट आपको जो ट्रेड्समैन की वैकेंसी आती है उसमें मौका मिलता है, जिससे आप लोग गवर्नमेंट जॉब पा सकते हैं। तो फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे कैरियर वाले सेक्शन में चलना है, ठीक है। हम इस तरह आपको बताते हैं कि आप लोग आसानी से देख भी सके कहाँ से फॉर्म भरते हैं। जैसे आप यहाँ पे आएंगे कैरियर वाले सेक्शन पे क्लिक करेंगे, नीचे आपको आता है ऑनलाइन रिक्रूटमेंट, इस पर आपको ओके करना है। आप ओके करके जैसे आएंगे देखिए एग्जीक्यूटिव, नॉन एग्जीक्यूटिव और अप्रेंटिसशिप, आपको अप्रेंटिसशिप पे क्लिक करना है। फॉर्म भरने का ये Official Website है, इसका लिंक भी हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और टेलीग्राम पे शेयर कर देंगे। वहाँ अगर आप नहीं जुड़े हैं टेलीग्राम पे तो जुड़ जाइएगा।
तीन स्टेप में आपको फॉर्म भरना है सिंपल। आपको सबसे पहले एक नया अकाउंट बनाना है। अगर आपने पहले अकाउंट बनाया हुआ तो आप उसी से लॉगिन कर सकते हैं। जैसे आपने पहले एमडीएल में अप्लाई किया हो तो आप उसी से लॉगिन कर सकते हैं। अदरवाइज आप एक नया खाता बनाएंगे, देन आपको नौकरी की सूची में आना है, उसमें आपको जो है अप्रेंटिसशिप पे फिर अप्लाई करना है। तो चलिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं। क्रिएट न्यू लिंक अकाउंट पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ सबसे पहले आप क्या लगाते हैं अपने नाम के आगे, मिस्टर, बॉय हैं तो मिस्टर, अगर फीमेल कैंडिडेट्स हैं तो वो यहाँ पे मिस लिखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे हम फ्लोटिंग कीबोर्ड कर लेते हैं जिससे आपको आसानी से सारी चीज़ें विजिबल होती रहें। अब यहाँ आपको अपना नाम लिखना है, मैट्रिक की मार्कशीट में जैसे आपका नाम है सेम उसी तरह से आपको नाम लिखना है। यहाँ आपको अपना लास्ट नेम लिखना है, जो भी आप लास्ट नेम लिखते हो, ठीक है, वो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा, ठीक। इसके अलावा डेट ऑफ बर्थ पूछा जाएगा आपसे। अब डेट ऑफ बर्थ में आपको क्या करना है, जो आपकी डेट ऑफ बर्थ है टेंथ की मार्कशीट को आप हमेशा डेटा अपना सही से भरेंगे उसके अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अपनी डेट ऑफ बर्थ जो है इंटर कर देनी है। इंटर करने के बाद आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद आपको अपनी एक प्राइमरी मेल आईडी यहाँ पे देनी होगी। प्राइमरी मेल आईडी देने के बाद एक आपको मोबाइल नंबर इंटर करना है। अगर आप फिजिकली डिसेबल्ड हैं तो यस करेंगे, अदरवाइज आप नो करेंगे। फिर यहाँ पे एक वेरिफिकेशन कोड है जिससे आपको क्या करना है, सिंपल जिस तरह से है वैसे ही आपको टाइप कर देना है। ये टाइप कर लेने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ करेंगे आपका देखिए आ जाएगा रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल। वैलिडेशन लिंक आपके एक रजिस्टर्ड मेल आईडी पे जाएगी, उस पर आपको क्लिक करके वैलिडेट करना होगा, ठीक है। बिना उसके आप यहाँ पे आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो वैलिडेट करने के बाद आपको अगेन लॉगिन करना है। जो कैंडिडेट्स ऑलरेडी उनका ईमेल आईडी रजिस्टर्ड बता रहा हो, आप लोग फॉरगेट पासवर्ड कर लीजिएगा, अगर पासवर्ड भूलें, और उसी मेल आईडी से आप लोग लॉगिन कर लीजिएगा। इस तरह से आपको एक मेल देखने को मिलेगा Mazagon Dock Shipbuilders limited registration mail type का। यहाँ पे आपको क्लिक करके क्या करना है, इसको वैलिडेट कर देना है। जैसे आप वैलिडेट करेंगे यहाँ आपको आपका यूज़र नेम और आपको एक पासवर्ड मिल जाएगा। इसी यूज़र नेम और पासवर्ड से आपको क्या करना होगा, लॉगिन करना होगा। अब आपको क्या करना है, click here to apply a job. इसके लिए अब आपको क्या करना होगा, लॉगिन करना होगा। तो जो आपको यूज़र नेम और पासवर्ड मिला उससे आपको लॉगिन कर लेना है। जैसे आप यहाँ लॉगिन करेंगे आपके सामने देखिए होम पेज पे ही खुल जाएगा करंट एक्टिव जॉब्स क्या क्या हैं। तो यहाँ पे है एक group B ITI pass apprenticeship, group C class eighth pass apprenticeship and group A tenth pass apprenticeship, ठीक है। अब वहाँ पे आपने चूज कर लिया जो आपको अप्लाई करना। हम यहाँ पे फिलहाल ग्रुप बी में क्लिक करते हैं। ग्रुप बी से आपको अप्लाई करना है, व्यू एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आएगा। अब इसमें देखिए आ गया जनरल का 50% होना चाहिए, मैंडेटरी क्वालिफिकेशन आईटीआई है, ओबीसी का 50, ओबीसी एनसीएल 50, ठीक है। ट्रेड क्या क्या है वो सारी चीज़ें देखिए लिखा है। वन ईयर की अप्रेंटिसशिप होगी, ये सारे ट्रेड हैं यहाँ पे।
ICTSM है, फिटर स्ट्रक्चरल जिसमें फिटर कैंडिडेट फॉर्म भर सकते हैं, आईटीआई वेल्डर है, पाइप फिटर नहीं प्लम्बर है, आरएसी है, ड्राफ्टमैन मैकेनिक है, कोपा ट्रेड है, इसके अलावा आपका कारपेंटर है और इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक है। ठीक है, इलेक्ट्रीशियन तो है ही यहाँ पे। सतहत्तर सौ से आठ हज़ार पचास रुपये स्टाइपेंड मिलेगा। सारी चीज़ें आपको दिख रही हैं। इक्कीस साल एज ओबीसी का, क्रीमी लेयर इक्कीस साल, बाकी छूट जो रहेगी तो इक्कीस में तीन चौबीस छब्बीस, ये सारा आपको एज लिमिट दिख जाएगा, एडवर्टीजमेंट दिख जाएगा, अप्लाई नाउ का ऑप्शन दिख जाएगा। अप्लाई नाउ पे जैसे आप क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पे आ जाएगा instruction for online application, I have read पे आप क्लिक करिए और एक्सेप्ट कर लीजिए। एक्सेप्ट करने के बाद देखिए पर्सनल इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ फिल करने का ऑप्शन दिया जाएगा, जिसमें अब यहाँ देखिए have you applied earlier for any other post, अगर आपने अप्लाई किया तो यस, अदरवाइज आप नो रखेंगे। नीचे आप आएंगे, आपका नाम यहाँ पे ऑलरेडी है, फादर्स नेम आपको यहाँ पे लिखना होगा। ठीक है, उसमें भी सेम आपको फादर्स नेम में फर्स्ट नेम लिखना है, फिर लास्ट नेम है, बट आप फर्स्ट से भी काम चला सकते हैं। नेशनैलिटी आपकी हो गई, अल्टरनेट मेल आईडी हम नहीं लिखने वाले। मैरिटल स्टेटस आपको यहाँ पे लिखना है, ठीक है, मैरिड हैं या सिंगल हैं वो आपको लिखना है। किस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं वो आपको यहाँ लिखना है। ठीक है, तो आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, यहाँ देखिए उत्तरांचल उत्तराखंड दोनों लिखा हुआ है। टेस्ट सेंटर आप क्या चाहते हैं, मुंबई है, पुणे, नागपुर, औरंगाबाद, थाने, कोल्हापुर, लातूर और नासिक। तो यहाँ पे आप जो चाहें उसको एक टेस्ट सेंटर आप यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ हमने पहले एंटर की थी, रिलीजन यहाँ पे आपको एंटर करना है। अब आपको कैटेगरी चूज़ करनी है। कैटेगरी यहाँ पे हम रिजर्व कैटेगरी चूज़ करने वाले हैं, सो that यहाँ पे हम आपको एक बार ये शो कर सकें कि एप्लीकेशन सर्टिफिकेट वहाँ पे मांगा जाएगा पेमेंट या नहीं। एक बार यहाँ लॉग आउट हो जाता है ऑटोमेटिक, तो आपको दोबारा लॉगिन करना पड़ सकता है। क्या आप आर्म फोर्सेस चिल्ड्रन में हैं तो आप उसको नो कर देंगे। अब यहाँ आपको करस्पॉन्डेंस एड्रेस लिखना है। सिटी में एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, आपके आसपास की अगर कोई सिटी नहीं दिख रही तो जो आपके नियरेस्ट सिटी है उसे आप यहाँ पे चूज़ कर लेंगे। ठीक है, पिन कोड आप सही से डालिएगा। अब नेक्स्ट पेज आपका आ जाएगा एलिजिबिलिटी, जो आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है उसे फिल करने का। तो आपने आईटीआई कहाँ से पास किया उसे आपको यहाँ पे मेंशन करना होगा सही सही। ठीक है, एडमिशन आपका कब हुआ तो इसको आप जो है जब आपका एडमिशन हुआ एक साल का आईटीआई है तो उसके अकॉर्डिंग आप डालेंगे, दो साल का आईटीआई है उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे फिल करेंगे। तो आपका एडमिशन यहाँ पे कब हुआ एंड आपने पास कब किया वो डेट आप यहाँ पे फिल कर देंगे। ठीक है, डेट फिल कर लेने के बाद क्या होगा आपका, आगे आपको मार्क्स इंटर करने रहेंगे। तो यहाँ पे कर लेते हैं। ठीक है, मार्क्स आपको कितने मिले तो यहाँ पे आपको वो इंटर करना है। टोटल मार्क्स कितना था वो आपको यहाँ पे इंटर करना है। परसेंटेज ऑटोमेटिकली आ जाएगा। ठीक है, परसेंटेज आ गया। ट्रेड ऑफ जो टाइप था कोर्स का क्या था, क्लास या डिवीजन आपका इसमें क्या बना, ट्रेड क्या था, तो आप किस ट्रेड से आईटीआई किए हैं वो आपको यहाँ चूज़ करना है। चूज़ करने के बाद नीचे देखिए एडिशनल कोई क्वालिफिकेशन है तो आपको उससे फिल करना है, अदरवाइज़ इसके नीचे आपको आगे बढ़ना है और नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे अब आएगा पेरेंट इन्फो। क्या आपके पेरेंट एमडीएल में काम करते हैं? यस तो यस, उनका डिटेल देना होगा, अदरवाइज आप क्या करेंगे, नो कर देंगे। नो करने के बाद आपको कोई डिटेल नहीं देना, नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है। फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है, 700 केबी तक का होना चाहिए फोटो और 700 केबी तक का सिग्नेचर, ये बहुत अच्छी बात है, साइज काफ़ी बड़ा रखा गया है। फोटो सिग्नेचर अपलोड करने के बाद आपको अगेन नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे अब आएगा डॉक्यूमेंट अपलोड का ऑप्शन। इसमें आपको आईटीआई का सर्टिफिकेट अपलोड करना है, बर्थ सर्टिफिकेट यानी टेंथ की सर्टिफिकेट आपको अपलोड करनी है, कैटेगरी सर्टिफिकेट अपलोड करनी है, एक्स्ट्रा कोई डॉक्यूमेंट है तो आप उसको यहाँ अपलोड कर सकते हैं, चाहे आप टेंथ का सर्टिफिकेट चाहें तो वो भी अपलोड कर सकते हैं। इसको आपको पीडीएफ फॉर्म में अपलोड करना है। जैसे आपने डॉक्यूमेंट अपलोड कर दिया, अब आपके सामने आपके एप्लीकेशन फॉर्म का प्रीव्यू आ जाएगा। इसे आपको देखना, अगर आपको लगता है कोई चीज़ में करेक्ट करना उसे आप करेक्ट कर सकते हैं यहाँ पे एडिट पे क्लिक करके, अदरवाइज आप डायरेक्टली सबमिट पे क्लिक कर सकते हैं। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे आपका एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे सबमिट हो चुका है। इसे आप जब चाहें यहाँ से आप प्रिंट भी कर सकते हैं। जिन्हें फ़ीस पे करनी है वो यहाँ पे फ़ीस पे करने का ऑप्शन आएगा, फ़ीस पे कर देंगे, उसके आगे इनका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। जब आप चाहें अपनी प्रोफाइल को यहाँ से आप एडिट कर सकते हैं, ठीक है, यहाँ आप लॉग आउट कर सकते हैं, यहाँ पे आप अपने पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं। ये सारे काम आप आसानी से कर सकते हैं। इसके अलावा होम पेज पे आप जैसे ही आएंगे तो आप अगेन वहीं पे पहुंच जाएंगे जहां से आप लॉगिन कर सकते हैं। अगेन कोई और फॉर्म आपको फिलअप करना है उसे आप भर सकते हैं। इस तरीके से आप लोग जितनी बार चाहें लॉगिन करके अगेन अपना फॉर्म देख सकते हैं, फॉर्म भर सकते हैं आसानी से। बाकी आपको अगर कोई भी डिफिकल्टी आ रही तो एक बार कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, आपकी वहाँ पे हम पूरी हेल्प जरूर करेंगे। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में।